Cyber fraud के मामले आज तक आपने काफ़ी सुने होंगे, लेकिन आज जो मामला सामने आया है Cyber Fraud का, वो हैरान कर देने वाला है, जहां पर ना ही कोई OTP शेयर किया गया और ना ही अपना जो क्रेडिट कार्ड या एटीएम कार्ड होता है वो नंबर शेयर किया, कुछ भी ऐसा नंबर नहीं शेयर किया गया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद जब अपना Account चेक करते हैं, गूगल पे खोलकर पता चलता है कि Account से पैसे निकल चुके हैं। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक पिता और बेटी साइबर थाने में पहुंचे हैं, नीलोखेड़ी के ये रहने वाले हैं। सिर्फ एक कॉल आता है और उसके बाद पैसे Account से निकल जाते हैं। तो बेटी यहाँ पर मौजूद है, उन्हीं के पास कॉल आ, आता है। क्या कुछ हुआ था इन्हीं से जानते हैं। मैम, क्या कुछ हुआ था?
मेरे पास अ, कल सिक्स फोर्टी सिक्स पे फ़ोन आया था अ, तो उन्होंने बोला कि आपके ना फादर ने बोला है कि अ, भी मेरे Account में, क्योंकि मेरे पापा की जो होती है कई बार ट्रांजेक्शन तो मेरे Account में हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तो फिर उनके बाद अ, मैंने कहा कि भी मेरे पास कोई Account मेरे पास नहीं आया कोई भी पैसा।
हम्म।
तो उन- उसके बाद मैंने अ, देखा एक दो मिनट बाद कि हाँ मेरे Account से पहले सेवेंटी थाउजेंड करा उन्होंने, पर सेवेंटी थाउजेंड मेरे Account में नहीं था। तो उनके बाद फिर ट्वेंटी थाउजेंड करा तो ट्वेंटी थाउजेंड की ट्रांजेक्शन हो चुकी थी मेरे Account से।
तो उन्होंने पहले क्या आपको बोला कि सेवेंटी थाउजेंड आपके Account में भेज रहे हैं वो?
हाँ जी, उन्होंने बोला कि मैंने Account में आपके भेज दिए हैं।
अच्छा,
तो मैंने कहा नहीं, मेरे को मेरे पास कोई नहीं आया, क्योंकि पहले मैसेज आ जाता है।
तो वो कौन थे, नाम बताया कि आपके फादर को कैसे जानते हैं?
नहीं, उन्होंने बोला कि भी मैं अशोक कुमार हूँ, उनका लोकेशन दिल्ली की आ रही है।
हम्म। दिल्ली की लोकेशन आ रही है।
हाँ जी।
तो आप उन्हें जानते थे, नाम बताया जब उन्होंने?
नहीं, मैं जानती नहीं थी।
हम्म।
तो क्यों- क्योंकि कई बार फादर की हो, होती रहती है ना ट्रांजेक्शन, तो मेरे को लगा कि हो सकता है।
अच्छा, तो कोई करवा रहा हो, आपके Account में करवा रहा है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो आपने कोई OTP नंबर तो नहीं दिया?
नहीं, मैंने कोई OTP सेंड नहीं करा, कोई भी OTP ना मेरे Account मेरे नाम मैसेज पे आया OTP.
हम्म, कुछ भी आपने शेयर नहीं किया, कोई नंबर नहीं बताया, फिर ये हैरान कर देने वाला न- मतलब पैसे कैसे निकल गए, कुछ समझ में आ रहा है?
शेयर नहीं करा मैंने। शायद हैकिंग हुई हुई है।
ये हैकिंग हुई है।
हाँ जी।
तो उन्होंने ये पूछा कि गूगल पे का नंबर आपका वही था जिस पर आपसे बात हो रही थी?
हाँ जी, वही था गूगल पे वाला। हाँ जी।
वही नंबर था आपका। तो आपको कंप्लेंट दर्ज करवा दी आपने?
हाँ जी, करवा दी।
क्या कुछ कहना है पुलिस का इसमें?
बस ये कहना है कि हो जाएगी, बाकी देखते हैं।
सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे? एक बेटी को कॉल आता है, आपका नाम लेकर के ट्रांजैक्शन की गई है और ना ही कोई OTP शेयर किया गया और इस तरीके से Account से पैसे निकल जाना।
मैडम अब मैं भी क्या कह सकता हूँ, अगर कोई कॉल आई हो या ऐसा कुछ आया हो तो तो मैं बात भी करूँ।
हम्म।
बेचारे पुलिस वाले भी साथ दे रहे हैं, कोई बात नहीं हम कर देंगे। पुलिस वाले भी ये नहीं कह रहे भी नहीं करेंगे, वो कहते हो सकता है आपके पैसे आ जाएं।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
इन्होंने जैसे भी उसमें किया फ़ोन तो उन्होंने कहा भी हो सकता है आ जाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बेचारी कोऑपरेट कर रही है पुलिस, ऐसी बात नहीं है ये नहीं कोऑपरेट नहीं कर रही।
हम्म, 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 हम्म। कितने पैसे सर Account से निकले हैं?
बीस हज़ार रुपये निकले Account से।
बीस हजार रुपये निकल गए हैं।
हाँ, एक्चुअली है ही Account बीस हज़ार, बीस हज़ार कुछ रुपये थे ना, तो वो निकल पाए।
अच्छा,
अब बेचारी पुलिस तो हमारे लिए कह रही है कोई दिक्कत नहीं हो सकता आपके आ जाए।
कहाँ के रहने वाले हैं सर आप?
हम नीलोखड़ी से रहने वाले।
नीलोखेड़ी के रहने वाले हैं। यहाँ पर आकर कंप्लेंट दर्ज करवाई आपने करना ऑनलाइन करवा दी थी आप लोगों ने।
नहीं, रात को ऑनलाइन करा दी थी ना। हाँ।
तो क्या कुछ और जानकारी मिल पाई है उस दोबारा कॉल करने का प्रयास किया आपने उस नंबर पर?
हाँ जी, किया था बट वो ब्लॉक आ रहा है।
वो ब्लॉक आ रहा है।
हाँ जी।
हालांकि हम ये कहते हैं, अक्सर हम भी कहते हैं कि जागरूक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि Cyber Fraud के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, मैम आप क्या कुछ कहना चाहेंगे? हम, हम आपने काफ़ी खबरें भी देखी होंगी, हम लोग दिखाते हैं कि जागरूक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन यहाँ पर तो आपने कुछ शेयर भी नहीं किया तो भी ऐसे पैसे निकल जाना Account से।
बस यही मैं जागरूक ये करना चाहती हूँ सबको कि अ, मतलब अगर किसी का भाई किसी के पास भी अननोन नंबर आए तो मतलब किसी को मतलब वो अपने पहले पेरेंट्स से बात करे या किसी से बात करे, फिर अपने Account को वो चेक करें, ऐसे चेक ना करें यूपीआई।
जी हाँ, यहाँ पर ये एक ध्यान देने वाली बात है। अक्सर हमारे पास भी काफ़ी अननोन नंबर से कॉल आते हैं और हम बात कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं ना ही कोई OTP नंबर शेयर किया गया है, ना ही कुछ और डिटेल शेयर की गई है कि आपके Account से पैसे निकल जाएं। सिर्फ जिस नंबर से बात हो रही थी वो नंबर जो है गूगल पे पर था और ये कहा गया कि मैं आपके पिताजी को जानता हूँ, उन बात कर रहा हूँ, तो ट्रांजैक्शन जो है बेटी के Account से होती रहती, तो उन्हें लगा कोई जानकार होगा। पैसे जो है सत्तर हज़ार की बात की गई कि सत्तर हज़ार आपके Account में भेज रहे हैं, लेकिन जब चेक किया जाता है कोई सत्तर हज़ार की ट्रांजैक्शन तो नहीं होती, लेकिन थोड़ी देर बाद देख, देखा जाता है बीस हज़ार रुपए इनके Account से निकल जाते हैं। तो एक हैरान कर देने वाला मामला ज़रूर है। मतलब आप नॉर्मली अननोन नंबर से कॉल आते हैं, मतलब आप बात भी नहीं कर सकते, आप ज़्यादा देर उन लोगों से बात करेंगे तो भी आपका Account हैक हो सकता है, आपके Account से पैसे निकल सकते हैं। इस वक्त आप तस्वीरें karnal breaking news के माध्यम से देख रहे हैं। साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन से नीलोखेड़ी के रहने वाले हैं ये पिता और बेटी, और यहाँ पर पहुंचते हैं। ऑनलाइन रिपोर्ट दर्ज करवाई गई थी, अब यहाँ पर पहुंचे हैं। यहाँ पर सर क्या कुछ कहना चाहेंगे बाकी सब लोगों को कि, किस तरीके से जागरूक होने की जरूरत है?
मैडम मान लो बिना किसी के मान लो फादर के Account में से पैसे जाते हैं ना, तो उनको बेटी हो चाहे वर्कर हो या कोई भी हो, एनी पर्सन कोई भी हो, तो उनको चाहिए अपने जिससे Account से पैसे जाते हैं उनसे पहले बात करे या कुछ करे।
हम्म, हम्म। जी जी। हम्म।
या अगर पैसे भेजेगा तो कोई भी भेजेगा फादर के Account से, तो फादर उनको कहेंगे ना भी आप बेटा चेक करो इसमें पैसे आने हैं, तो बिना उसके कभी भी किसी को पैसे नहीं बताने चाहिए।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। जी, हाँ।
मेन बात तो ये है।
जी मैम आप क्या कुछ कहना, क्या नाम है आपका?
सेजल।
क्या कुछ कहना चाहेंगी बाकी सब लोगों को किस तरीके से अवेयर होने की ज़रूरत है?
बस मैं यही कहना चाहूँगी कि अननोन नंबर्स किसी का भी अटेंड ना करें।
हम्म।
अगर अटेंड करें तो पहले अपना पहले सारा कुछ मतलब पेरेंट्स से बात बूत करके फिर अटेंड करें।
जी हाँ, यहाँ पर एक अननोन नंबर पर बात करना भी किस तरीके से भारी पड़ सकता है वो आज देखने को मिल रहा है। तो मतलब अगर भी कोई आपकी फैमिली में कोई कह रहा है कि ट्रांजैक्शन आपकी फैमिली का कोई पर्सन कर रहा है, तो आप उनसे कंफर्म कीजिए। ऐसे किसी अननोन पर्सन से बात भी मतलब करना आपके लिए जोखिम भरा हो सकता है और आपके Account से पैसे निकल सकते हैं। एक बड़ा मामला, हैरान कर देने वाला मामला सामने निकल कर आया है Cyber Fraud का। बिना कोई नंबर दिए, बिना कोई OTP दिए, कोई भी डिटेल शेयर की, Account से निकल जाते हैं बीस हज़ार रुपये। बेटी को कॉल आता है कि आपके पिता का जो है हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं सत्तर हज़ार रुपये, लेकिन जब वो चेक करती हैं सत्तर हज़ार तो नहीं आते, लेकिन Account से बीस हज़ार रुपये निकल जाते हैं। और जब कॉल किया जाता है कॉल नहीं मिलता, दिल्ली का नंबर आ रहा है, वो फिलहाल कंप्लेंट दर्ज करवा दी गई है और यहाँ पर जागरूक करने के भी प्रयास किया जा रहा है इन पिता और बेटी की तरफ से। तो आप लोगों से भी यही अपील, थोड़ा सा ध्यान रहे, सावधानी से रहें। किसी से भी OTP, तो ये तो हम कहते हैं कि OTP मत शेयर कीजिए, लेकिन साथ ही साथ किसी अननोन पर्सन से इस तरीके से बात भी मत कीजिए, क्योंकि सिर्फ बात करने भर से भी आपके पैसे निकल सकते हैं। ये वीडियो को हर एक व्यक्ति तक ज़रूर पहुंचाए, क्योंकि किसी के साथ भी ये Cyber Fraud हो सकता है। कीर्ति कथूरिया, Karnal breaking.